मेरा नाम मोहित है और मैं हांसी डिस्ट्रिक्ट हिसार से हूँ। अभी कुछ देर पहले यहाँ कुछ चर्चाओं पे मैं बात सुन रहा था, जैसे कि गुरु रविदास और बाबा साहब के बारे में। अभी एक साथी कह रहा था कि गुरु रविदास को मानने वाले बाबा साहब को नहीं समझते और बाबा साहब को मानने वाले गुरु रविदास जी को नहीं समझ पा रहे। तो मैं ये बात कुछ क्लियर करना चाहता हूँ कि जो बाबा साहब ने संविधान लिखा, वो संविधान का जो प्रारूप था वो हमारे संत महापुरुषों की जो एक विचारधारा को जोड़कर उनकी जो संघर्ष का जो दौर रहा, उस संघर्ष के दौर को लेके उन्होंने भारत के संविधान की रचना की। जैसे कि गुरु रविदास जी ने कहा कि ऐसा चाहूँ राज में जहाँ मिले सबन को अन्न, छोट बड़े सब सम बसै रविदास रहे परसन। उसी चीज़ को बाबा साहब ने संविधान के अंदर लिया कि हर इंसान को एक समानता का अधिकार हो, खाने का अधिकार हो, पीने का अधिकार हो, वो एक अच्छे मकान में रहे, एक समान रूप से रहे, किसी भी तरह से कोई ऊंच नीच ना हो। तो उस गुरु रविदास महाराज जी की विचारधारा को बाबा साहब संविधान में लेके आए। अब कई लोग जो हैं गुरु रविदास जी को एक भक्ति की तरफ लेके जाते हैं। अब भक्ति की तरफ लेके जाते हैं तो गुरु रविदास जी का ये दोहा, अगर गुरु रविदास जी भक्ति की बात करते तो गुरु रविदास जी का दोहा शायद ऐसे होता कि ऐसा चाहूँ राज में जहाँ सभी भगवान का नाम लें तो मैं खुश रहूँ। लेकिन उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने कहा कि मैं राज चाहता हूँ, कि ऐसा चाहता हूँ मैं एक राज जिसमें सभी लोग समान हो। मतलब आज से 600 साल पहले वो एक समानता की बात का संदेश दे रहे हैं और बाबा साहब उसे संविधान में उतार रहे हैं। दूसरी बात, गुरु रविदास महाराज जी ने कहा कि रविदास जन्म के कारण होत न कोई नीच, नर को नीच कर डार है ओछे कर्म की कीच। मतलब कि इंसान अपने कर्म से, अपने काम से महान हो सकता है, ना कि जन्म से। क्योंकि मनुस्मृति कहती है कि एक इंसान जन्म से महान है और एक जन्म से अछूत। तो ये कैसा सिस्टम हुआ भाई? क्योंकि वाणी तो ये कहती है, ईश्वर अल्लाह नूर पाया कुदरत के सब बंदे, एक नूर ते सब जग उपजा को भले को मंदे। मतलब गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर जो वाणी दर्ज है उसमें कहा गया कि एक नूर ते सब जग उपजा, एक नूर है जिससे सारे संसार की रचना हुई, तो फिर कौन भला कौन मंदा। मतलब इंसान के जो कर्म है वही तो उसको श्रेष्ठ बनाते हैं। और भारत का संविधान भी यही कहता है कि आप लोगों को आपकी योग्यता के आधार पर एक महत्व दिया जाएगा, ना कि आपको किसी जाति विशेष के आधार पर कि आप उच्च जाति से हो या नीच जाति से हो। क्योंकि सभी महापुरुषों का जो संघर्ष का दौर रहा, 600 साल पहले जो गुरु रविदास जी ने क्रांति की, उस क्रांति को बाबा साहब ने पूरा संविधान के अंदर एक स्थान दिया। अब कई बार ये डिबेट्स भी रहती है कि बुद्ध बुद्ध को लेकर, गुरु रविदास को लेकर, मतलब वो लोग ना तो बुद्ध को पढ़ते हैं ढंग से और ना ही गुरु रविदास को पढ़ते हैं और ना ही बाबा साहब को पढ़ते हैं। ये जो आधा ज्ञान है वो हमारे समाज को एक अलग दिशा में लेके जा रहा है। भाई जो आपस में डिस डिस्प्यूट पैदा कर रहा है। मतलब गुरु रविदास महाराज जी की विचारधारा आप सुनोगे, जैसे क्रांति की बात हम करते हैं कि आज से 600 साल पहले गुरु रविदास बनारस की धरती पे एक बात कहते हैं कि रविदास मारो राम जी दशरथ को सुत नाही। मतलब वो नाकार रहे हैं कि जिस राजा दशरथ के बेटे को तुम राम भगवान मानते हो, मैं उसे मानता ही नहीं हूँ। तो कितनी बड़ी क्रांति है कि एक उन्होंने बंजर जमीन, एक बंजर जमीन से मतलब है कि जिस समय गुरु रविदास जी का दौर था वो अपने टाइम का एक सबसे बड़ा जातिवाद का दौर रहा, जो गुरु रविदास जी ने भी पूरी तरह से झेला और बहुत भयंकर तरह से झेला उन्होंने ये दौर, और उस सिस्टम के खिलाफ उन्होंने लड़ाई को शुरू किया। और उस सिस्टम के खिलाफ जब लड़ाई को शुरू किया तो उन्होंने भरे दरबार में एक बात कही कि रविदास ब्राह्मण मत पूजिए जो होवे गुणवहीन, पूजो चरण चंडाल के जो होवे गुण प्रवीण। कि एक ब्राह्मणों के दौर के अंदर वो ये बात कह रहे हैं कि रविदास ब्राह्मण मत पूजिए, अगर किसी ब्राह्मण में गुण नहीं है तो उसके पैर मत पकड़ो, लेकिन अगर एक चंडाल है जो नीची जाति से माना जाता है, अगर उसके अंदर गुण है तो आप उसके पैरों को पकड़ो। मीन्स पैर पकड़ने से मतलब है कि आप उससे ज्ञान लो, ठीक है। तो वो एक क्रांति का दौर रहा और उसी क्रांति के दौर में गुरु रविदास जी हुए, संत कबीर जी हुए, राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले जी हुए। तो एक कड़ी जिसको कहते हैं, उस कड़ी का जो आखिरी बिंदु रहा वो बाबा साहब संविधान के रूप में हम सब के बीच में आज भी विराजमान है। उनके बाद जैसे साहब काशीराम जी ने उस विचारधारा को समझा और उस विचारधारा को समझते हुए, क्योंकि गुरु रविदास जी ने राज की बात की, बाबा साहब ने हमें एक अधिकार दिया वोट का कि आप इसके जरिए आप इसके जरिए सत्ता को प्राप्त कर सकते हो और सत्ता हर ताले की चाबी है जिसमें आप लोग सब सुरक्षित हो। क्योंकि गुरु रविदास जी ने भी कहा कि रविदास सुख बसन को दो ही ठाओ, पहला सुख स्वराज में दूजा मरघट गाओ। और बाबा साहब ने भी जो वोट का अधिकार हमें दिया वो राजा बनने के लिए दिया। एक तरह से हम कह सकते हैं कि बाबा साहब ने उस रानी का पेट का ऑपरेशन कर दिया जो जिसकी कोख से एक राजा जन्म लेता था। आज चाहे करोड़पति है, अरबपति है या एक रिक्शा चलाने वाला है, सबके वोट का अधिकार एक ही है और उस वोट की ताकत को शायद हमारा बहुजन समाज अभी नहीं समझ पा रहा और इतना वर्षों का जो संघर्ष है वो शायद उस चरम पे अभी नहीं पहुंच पाया जिसकी कल्पना बाबा साहब ने की थी। अब आप कल से ले लो, कल यहाँ जो हुआ, गेट पे ताला लगा दिया गया और अभी पीछे की बात ले लो, हमारे गुरु घर को गिरा दिया गया। अब आप एक चीज़ देखो कि एक सरकार राम मंदिर के लिए खुद केस लड़ रही है और एक हमें जो ऐतिहासिक धरती है गुरु रविदास जी की, 700 कनाल के करीब जो जगह थी, उसके ऊपर सरकार कब्जा कर लेती है। हम लोग प्रदर्शन करते हैं, सरकार पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उल्टा हमें कहते हैं कि 200 गज जगह लेके आप उस पर एक अस्थाई मंदिर बना लो। अरे हमें मंदिर चाहिए नहीं भाई, वहाँ पे पहले भी स्कूल था और हम अब भी डिमांड करते हैं, भाई मंदिर हम 100-200 गज में बना लेंगे, हमें कोई ज़्यादा सी ज़रूरत भी नहीं है मंदिर की। हम वहाँ हॉस्पिटल बनवाना चाहते हैं, हम वहाँ स्कूल बनवाना चाहते हैं। क्योंकि अब एक चीज़ देखो, मान लो वहाँ मंदिर बनता है, वहाँ मंदिर बनेगा तो सिर्फ अपने समाज के लोग ही जाएँगे। अब इतनी बड़ी जगह है, वहाँ हम 200 गज में मंदिर बना लेंगे, लेकिन हमें वहाँ पे एक स्कूल चाहिए, हमें वहाँ हॉस्पिटल चाहिए, ताकि हर वर्ग का इंसान वहाँ पे जाए। और एक गुरु रविदास जी के नाम से जो संस्था बनेगी, जो हॉस्पिटल बनेगा, वहाँ हर बंदा अपना इलाज कराए तो गुरु रविदास महाराज जी का जो सपना है वो पूरा होगा। एक स्कूल बनेगा, क्योंकि गुरु रविदास जी ने शिक्षा के लिए भी बहुत कुछ कहा। तो मेरे हिसाब से जो बहुजन समाज इन अटकलों में अटका हुआ है कि बाबा साहब वाले जो है गुरु रविदास जी को नहीं समझ पा रहे, क्योंकि एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि आज के टाइम में अंबेडकरवाद जो है वो Facebook और व्हाट्सअप इन सब पे रह गया। जैसे कि आज से दस साल पहले का जो दौर था तब Facebook और व्हाट्सअप का ज़्यादा नहीं था। उस समय क्या होता था, लोग गाँव के अंदर निकलते थे, एक्चुअल जो कैडर होते थे वो कैडर सुनते थे, और वो कैडर है जो वो कैडर हमारे यहाँ यहाँ चोट करता है और हमें जो है असलियत से जोड़ता है। लेकिन आज Facebook नाम के पीछे बोध लगाया, अंबेडकर लगाया, रविदासिया लगाया और हम हो गए मिशनरी। लेकिन ये मिशन नहीं है। एक्चुअली मिशन मिशन क्या है? मिशन ये है कि हम खुद को बदले पहले तो, क्योंकि आज के मैं आपके माध्यम से ये संदेश भी देना चाहता हूँ कि आज के जो मिशनरी साथी हैं, लगभग थोड़ी देर तो बाबा साहब पे बोलेंगे या थोड़ी देर गुरु रविदास जी पे बोलेंगे, थोड़ी देर कबीर साहब पे बोलेंगे, उसके बाद वो एक विशेष धर्म को गालियाँ देने लग जाते हैं, जो कि शायद हमारा काम नहीं होना चाहिए। क्योंकि भारत का संविधान ये कहता है कि धर्मनिरपेक्ष एक भारत देश है और सबकी धार्मिक भावनाओं का हमें सम्मान करना चाहिए। तो हमें अपनी बात में इतना दम रखना चाहिए कि हम अपने समाज को सिर्फ अपनी बातों से बदल सके, ना कि किसी दूसरों को हम गाली दे के या किसी को गलत बता के, क्योंकि वो लोग अपना काम हंड्रेड परसेंट कर रहे हैं। हमारा समाज उनको ढो रहा है, आज भी ढो रहा है। हम घरों में बाबा साहब की फ़ोटो भी मिलेगी, हम अम्बेडकरवादी भी हैं, लेकिन उसके बाद भी हम दिवाली भी मना रहे हैं, होली भी मना रहे हैं, हम सब काम कर रहे हैं। क्योंकि हम लोग इतने सक्षम नहीं हुए या हमारा समाज उस तौर पे अपने दिमाग को उस मनुवादी व्यवस्था से नहीं निकाल पा रहा कि हम पूर्णतः अम्बेडकरवादी हो जाएं। क्योंकि अम्बेडकरवादी होना भी आसान थोड़ी है। अंबेडकर अंबेडकर सिर्फ एक नाम ही थोड़ी है, एक क्रांति है, और उस क्रांति में मतलब हमारी औकात भी नहीं है शायद हम उनके जितना काम भी कर सकें। लेकिन फिर भी मैं ये बात कहना चाहूँगा कि आप लोग सम्मान सभी का करो, लेकिन अपनी जो वास्तविक विचारधारा है, अपना जो मिशन है, अपनी जो सोच है, हमारे महापुरुषों ने क्या किया। अभी मैं एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ। ज्योतिबा फुले जी थे जो, वो उस समय के जो है माली समाज से आते हैं ज्योतिबा फुले जी।
उस समय सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे और इंग्लिश बोलने वाले इंसान थे वो, और उनके एक दोस्त थे जो ब्राह्मण समाज से थे। अब वो उनकी शादी में चले गए तो उन्होंने आपत्ति जताई कि भाई ये बंदा इस बारात में जाएगा तो हम लोग नहीं जाएंगे। तो ज्योतिबा फुले को जब बात पता चली कि ये बात है तो उन्होंने खुद को देखा कि मैंने बहुत सुंदर कपड़े पहने हुए हैं और मैं इस पूरी बारात के अंदर मैं सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ। उसके बावजूद उनको उठा के फेंक दिया गया था नाले के अंदर कि ये अगर बारात में जाएगा तो हम लोग नहीं जाएंगे। तब ज्योतिबा फुले जी ने एक बात सोची कि मेरे पढ़े लिखे होने का क्या फ़ायदा जब आज भी मैं नीच हूँ और मैं पढ़ा लिखा हूँ, उसके बावजूद मेरे साथ ये व्यवहार हो रहा है, तो मेरे अनपढ़ समाज के साथ क्या व्यवहार होगा। तब उन्होंने जो है शिक्षा के लिए एक काम शुरू किया और पहला स्कूल जो है कहा जाता है उन्होंने खोला। लेकिन उसके बावजूद उनके संघर्ष को शायद सैनी समाज भी नहीं समझ पाता। और ठीक है, अब सोशल मीडिया के माध्यम से हम पूर्णतः उनके बारे में भी जानकारी रखते हैं, लेकिन क्या हम पूरी रूप से उनकी बात को हम समाज तक पहुंचा पाए, ये भी तो हमारी कमी है ना। हमने बाबा साहब को एक, मैं ये कहता हूँ कि बाबा साहब को एक विशेष वर्ग में रखने का जो षड्यंत्र रहा वो भी शायद हमारा ही रहा कि हमने बाबा साहब को सिर्फ एक जाति से जोड़ दिया, एक दलित समाज से जोड़ दिया। क्योंकि बाबा साहब ने जो संविधान लिखा वो तो सर्व समाज के लिए लिखा गया, लेकिन हम मंच के माध्यम से जब भी कोई बात करते हैं तो हम सिर्फ ये कहते हैं कि बाबा साहब ने हमारे लिए ये किया, बाबा साहब ने हमें आज़ादी दे दी। ठीक है, हमें सब कुछ बाबा साहब ने दिया, लेकिन इस भारत देश को भी तो बाबा साहब ने बहुत कुछ दिया। ये बातें हम कब लोगों के बीच में पहुंचाएंगे? अब चाहे नारी है वो किसी भी वर्ग से आती है, किसी भी कैटेगरी से आती है, जर्नल है, ऐसी है, लेकिन अगर देखा जाए तो बाबा साहब ने तो हर नारी को इज्जत दी है, उन्हें गुलामी से मुक्ति दी है। क्या ये बात हम संपूर्ण भारत की नारी तक पहुंचा पाए? ये कमी तो हमारी है ना। और हम कभी नहीं बता पाते कि रिजर्व बैंक की जो स्थापना हुई तब बाबा साहब का उसमें बहुत बड़ा योगदान था, क्योंकि लोग कह देते हैं कि ये सिर्फ एक दलितों का नेता है, और ये दलितों का नेता किसने बना दिया? ये दलितों का नेता सिर्फ और सिर्फ एक ब्राह्मणवाद की देन है। ब्राह्मणवाद ने क्या किया? गुरु रविदास को सिर्फ चमारों का बना के छोड़ दिया, सिर्फ एक चमारों का बना के छोड़ दिया, जबकि खुद इनके वेद ग्रंथ शायद कहते होंगे कि संत की कोई जात नहीं होती। कबीर साहब को इन्होंने सिर्फ धानक समाज के ऊपर थोप दिया। ठीक है, अब एक बात करें कि राम किसका? राम सबका। और गुरु नानक किनका? गुरु नानक सिखों का। अरे जो संत सर्व समाज की बात कर रहे हैं, एक ब्राह्मणवाद ने उनको सिर्फ और सिर्फ एक जाति से जोड़ के रख दिया, क्योंकि ये संत उन पाखंडवादियों की जड़ों को हिलाने का काम कर रहे हैं, तो इनको एक जात तक सीमित रख दिया, जबकि कहीं भी गुरु रविदास जी ने आ, मतलब सिर्फ एक चमार की बात नहीं की।
उन्होंने अपने नाम के साथ चमार लिखा, अपनी वाणी में लिखा कि कह रविदास खलास चमारा, जो हम शहरी सो मीत हमारा। वो इसलिए कि उनको कोई ब्राह्मण से ना जोड़ दे, सिर्फ इसलिए। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से भी ये अपील करना चाहूँगा कि इन सभी बातों को छोड़कर पहले गुरु रविदास जी को पढ़ें, बाबा साहब को पढ़ें और फिर तथागत बुद्ध को पढ़ें और फिर देखें कि इन लोगों का जीवन संघर्ष सिर्फ एक ही रास्ते पर तो है। एक काल के बाद दूसरा दूसरा शख्स आता गया, फिर कोई और आता गया, लेकिन काम तो उसी चीज़ पर हो रहा है। लेकिन हम लोगों में कमी है कि हम उस काम को उस रूप में अब अब तक भी नहीं लौटा पाए जिस रूप में हमें उन्हें लौटाना चाहिए था। और ज़्यादा से ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि हमें बाबा साहब को सिर्फ एक दलितों से जोड़कर नहीं देखना कि उन्होंने हमारे लिए क्या किया। अरे उन्होंने हमारे लिए किया ये तो सारा विश्व जानता है, तभी तो आज सब हमारे दुश्मन हैं, तभी तो बाबा साहब के स्टैचू गिराए जाते हैं, तभी तो आज मैं एक व्हाट्सएप पे एक पढ़ रहा था कि आज एक जगह से मैसेज आया हुआ था कि आज वो लोगों ने एक संकल्प लिया है कि 25 दिसंबर को जिस दिन बाबा साहब ने मनुस्मृति जलाई थी वो उस दिन पुतला जलाएंगे। भाई जला लो, पुतले जलाने से क्या होता है, तुम्हारा बाप है वो, और वो कभी मरेगा नहीं, वो उनको तो तुम लोग फिर से जिंदा कर रहे हो। क्योंकि आप एक चीज़ देखना कि जिस स्तर पे बाबा साहब अंबेडकर का जन्मदिवस मनाया जाता है उस स्तर पे आज तक किसी भी राजनेता का जन्मदिन नहीं मनाया गया। एक उत्सव, एक बहुत बड़ा उत्सव पूरे विश्व के अंदर होता है, फॉरेन में भी और भारत में तो लगाओ कि हर गली शहर पूरा अप्रैल का महीना बाबा साहब का जन्मदिन मनाया जाता है। तो क्या है बाबा साहब, कौन है वो शख्स जिसका जन्मदिन इस लेवल इस लेवल पे मनाया जा रहा है? और आप देखो आज बाबा साहब का परिनिर्वाण दिवस है, परिनिर्वाण दिवस सबका आता है, लेकिन आज क्या है कि इतनी भीड़, कल रात को कितने लोग यहाँ पे ठंड के अंदर बैठे रहे, क्यों बैठे रहे? वो एक विचारधारा है ना, वो एक शख्स, एक एक शख्स जो एक समाज को, एक नारी जाति को जो है पूरी की पूरी आज़ादी वो दे के गए। इसलिए हम लोग बहुत उस चीज़ को समझ रहे हैं और इसलिए हर कुर्बानी देने के लिए हम लोग तैयार हैं। बस अब मैं एक चीज़ चाहता हूँ कि आप लोग सिवाय ये कहने कि वो एक दलितों के नेता हैं या हमारे लिए उन्होंने कुछ किया, ये कहना छोड़कर पूरे भारत की बात करो, उसे पढ़ो कि उन्होंने देश के लिए क्या किया और ये मैसेज लोगों तक पहुंचाओ। आप सभी को जय भीम और मुझे इस चैनल के लिए बात करने के लिए धन्यवाद।
आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।